नमस्कार साथियों, UGC NET December 2018 paper first. आज हम देखेंगे data interpretation का जो नेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको जो है data interpretation में से पूछे गए पांच प्रश्न आपसे बन जाए। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको बार-बार प्रैक्टिस करना पड़ेगा और आपको कॉपी पेन से आपको बनाना पड़ेगा। हमने यहाँ पर टेबल चार्ट दिया हुआ है। टेबल चार्ट के अंतर्गत हम जो है आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये किस तरह से होता है, कैसे होता है, ये कैसे बनाए, कैसे बनाया जाता है, उसको हम यहाँ पर जो है टेबल चार्ट के रूप में प्रस्तुत किया है। अब UGC NET paper first में टेबल चार्ट से प्रश्न क्यों पूछे जाते हैं, यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए कि जब आप रिसर्च वर्क करेंगे या PhD करेंगे तब आप डाटा कलेक्शन करेंगे। डाटा कलेक्शन का एनालिसिस करना पड़ेगा आपको। तो डाटा, डा, जो, जो अपने डाटा का एनालिसिस करेंगे वो data interpretation के सहारा लेना पड़ेगा आपको। जो है data interpretation के अंतर्गत ही आपको जो है डेटा का जो है एनालिसिस होगा। हमने यहाँ पर टेबल चार्ट के अंतर्गत यहाँ पर स्टूडेंट्स लिया हुआ है। ये, ये जो है पांच, पांच स्टूडेंट हैं। यहाँ पर हमने क्रमांक दे दिया, ये पांच स्टूडेंट हैं। ये पांचों स्टूडेंट का नाम दे दिया है, राम, श्याम, गोपाल, सीता, रीता। आप इस तरह से गणित किस तरह मत समझिए इसको। हमने जो है रिसर्च मेथोलॉजी के अंतर्गत हमने data interpretation करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट के चार सब्जेक्ट हैं, maths, English, physics and social science, इसको समझिए। और राम को maths में 80 मार्क्स मिला है, इंग्लिश में 60 मार्क्स मिला है, फिजिक्स में 70 मार्क्स मिला है और सोशल साइंस में भी 70 मार्क्स मिला हुआ है। श्याम को इसी तरह से मिला हुआ है, maths, English, physics, social science में सभी को मिला हुआ है, गीता, सीता, रीता सबको मिला हुआ है। अब यहाँ पर क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए। आपकी UGC NET में जो data interpretation के अंतर्गत दो तरह के प्रश्न ज़्यादातर पूछे जाते हैं। सबसे पहली क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो औसत एवरेज निकालने के लिए कहता है, क्योंकि इसमें एवरेज निकालेंगे तो चूंकि आप जब डाटा एनालिसिस करेंगे तो एवरेज से हमको पता चल जाएगा कि maths में कितने बच्चे जो है उसका औसत मार्क्स कितना है। मतलब हम औसत का तात्पर्य ये होता है कि लमसम मार्क्स कितना है। किसी को 80 मिलेगा, किसी को 50 मिलेगा, तो 80 और 50 को बराबर होने के लिए बैलेंस करना पड़ेगा। तो एक एवरेज, एवरेज निकालने से ये होता है कि जब हम कंक्लूजन पर जाएंगे कि नहीं भाई maths में जो ज़्यादातर लोग जो है एवरेज के रूप में इतना लाते हैं, या इंग्लिश में इतना लाते हैं, फिजिक्स में इतना लाते हैं, सोशल साइंस में इतना लाते हैं, तो हम एवरेज बता देते हैं कि हाँ maths में इतना ही आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता है। किसी का इतना आता है, किसी का इतना आता है, किसी का इतना आता है, तो इसका एवरेज मानेंगे तो इतना आता है।
दूसरा चीज़ ये पूछा जाता है कि प्रतिशत से मार्क्स किसने प्राप्त ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स प्राप्त किया, प्रतिशत में पूछा जाता है। प्रतिशत से तात्पर्य है कि 100 में कितना। आप यहाँ पर 100 में राम को maths में 80 मिला है तो 80% है। अब यहाँ पर देखेंगे सोशल साइंस में 80 मार्क्स जो है श्याम को भी मिला हुआ है, रीता को भी मिला हुआ है। इसका मतलब है सोशल साइंस में आपका श्याम भी बहुत होशियार है और रीता भी सबसे होशियार है, लेकिन राम maths में ज़्यादा होशियार है। देखिए यहाँ पर सीता जो है इंग्लिश में ज़्यादा होशियार है। यहाँ पर देखेंगे फिजिक्स में राम ज़्यादा होशियार है, फिजिक्स में भी होशियार है, maths में भी होशियार है। यहाँ पर इसी तरह से आपको जो है होशियार बच्चों का, गधे बच्चों का बारे में भी पता लगाया जा सकता है कि कौन कितना परसेंट लाया, कौन कितने परसेंट में पास हुआ, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। यही चीज़ें हम यहाँ पर जो है बता रहे हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमने लिया हुआ है कि maths, English, physics, social science में कितना औसत मार्क्स प्राप्त हुए। सभी का औसत मार्क्स पूछ रहा है, इसका मतलब सबको आपको बनाना पड़ेगा। और औसत का सूत्र होता है कि मान लीजिए एक वर्ग में जितने भी मार्क्स हैं सबको योग कर दो और जितनी संख्या है उसमें डिवाइड कर दो। मतलब यदि maths का आपको औसत निकालना है तो राम को जो 80 नंबर मिला हुआ है, श्याम को जो 75 नंबर मिला हुआ है, गोपाल को 74, सीता को 50 और रीता को पैंसठ पैंसठ मिला हुआ है। इसको हम जोड़ेंगे तो 344 आता है। और इसमें क्या करेंगे, संख्या कितना है, कितना स्टूडेंट है, 5 है, तो इसलिए डिवाइड कर दीजिए 5, ये maths का औसत निकल जाएगा। 344 बटे पाँच जो है होता है अड़सठ दशमलव आठ, मतलब maths का जो औसत है वो 68.8 मार्क्स है। इसी प्रकार से इंग्लिश का भी निकालना है, ये सबको जो है जोड़ देना है, सबका योग करना है, ये सबको जोड़ेंगे जो आएगा 194 आता है। इसका मतलब है डिवाइड कर दीजिए 5 में, इस तरह से 5 में डिवाइड करेंगे, ये 5 में डिवाइड कर दिया तो 38.8 आता है। इसी प्रकार से फिजिक्स का भी निकालना है, फिजिक्स का क्या करना है, कैसे निकालना है, इसको जो है प्लस कर दीजिए और फिर इसके बाद में जो आएगा 315 आता है, 5 में डिवाइड कर दीजिए, तो ये हमने जो है 5 में डिवाइड किया है तो 63 होता है। इसी प्रकार से आपको सोशल साइंस को भी इसी तरह से आपको योग करना है, योग करेंगे तो 350 आता है, 350 में 5 को जो है डिवाइड करेंगे तो आपका जो 350 में डिवाइड किया तो 70 मार्क्स आया। तो आप देखिए सबसे ज़्यादा किस सब्जेक्ट का औसत मार्क्स ज़्यादा है, यहाँ पर देखिए 68.8 है, ये 38.8 है, ये 63 है, इसका मतलब है कि 70, 70 जो औसत है सोशल साइंस का सबसे ज़्यादा एवरेज है। आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा एवरेज सब्जेक्ट जो है वो सोशल साइंस में आता है। इसका मतलब ये माना जाता है कि सोशल साइंस में ज़्यादातर स्कोर लिया जाता है, ज़्यादा स्कोर जो है सोशल साइंस में आता है। ये मान के चलते हैं, ये कंक्लूजन में उतरते हैं कि maths, English, physics, social science में सबसे ज़्यादा मार्क्स किस में मिलता है, तो हम कह सकते हैं कि सोशल साइंस में सबसे ज़्यादा मार्क्स मिलता है। सबसे ज़्यादा सोशल साइंस में इसका एवरेज जो है 70 के आसपास है। लोग 70 आसपास पाते ही हैं, कोई 70 पाएगा, कोई 80 पाएगा, कोई 75 पाएगा, 65 पाएगा, लेकिन ये एवरेज मान के चलते हैं। दूसरा चीज़ है, यहाँ पर दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न देखेंगे तो आपको यहाँ पर समझ आ रहा होगा कि क्या समझ आ रहा है कि सबसे ज़्यादा प्रतिशत किनको प्राप्त हुआ है, किस स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा प्रतिशत प्राप्त हुआ है। तो आप प्रतिशत निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। maths या राम का निकालेंगे पहले, अलग-अलग निकालेंगे। यहाँ पर व्यक्ति का, व्यक्ति प्राप्त, व्यक्ति के द्वारा जो प्राप्त परसेंट है वो मार्क्स है, उसके हिसाब से परसेंट निकालेंगे। तो राम को आपको निकालने के पहले ये 80, इसको 60, 70 और ये 70 को जो है प्लस करिए, ये सबको जोड़ेंगे, 80, 60, 70, 70 करके 280 आता है। ये एक्चुअली 100 में है, ये सब 100 में है, 100 में 80 मिला हुआ है, ये 60 में 100 मिला, 100 में 60 मिला हुआ है, इसी तरह से 70 में भी 100, 100, 100 में ही 70 मिला हुआ है, यहाँ पर भी मिला हुआ है। तो यहाँ पर 280 हो जाएगा। और श्याम का टोटल मार्क्स जोड़ेंगे तो 260 मार्क्स होता है, गोपाल का दो सौ अंठावन होता है, और सीता का जो है 245 होता है, और रीता का जो है 265 होता है। आप सबका जो है परसेंटेज निकालना पड़ेगा। टोटल मार्क्स कितना है, क्योंकि चार सब्जेक्ट है, सबका 100-100 है, तो इसका मतलब है टोटल 400 है। तो कुछ नहीं करना पड़ता है। इसके फार्मूला है, जैसे राम का निकालना है अपने को तो दो सौ अस्सी गुणी सौ बटे चार सौ करना पड़ेगा। इसको जो है आप, आप काट दीजिए, इसको जीरो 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 कट जाएगा, इसलिए 4 से भाग देते हैं तो ये 70% आता है। इसी प्रकार से श्याम का निकालेंगे तो 260 आता है, 260 करिए, 260 को जो है 4 में भाग दे देंगे, 4 में भाग दे देंगे, जो आएगा चार सत्ते अट्ठाईस होता है, चार छिक्का चौबीस होगा, दो शून्य होगा, चार पंचे बीस हो जाएगा। ये 65% प्राप्त हुआ है किनको, आपके श्याम को जो है।
चार छिक्का चौबीस, चौबीस दो बीस हो गया, चार पंचे बीस हो गया। इसी प्रकार से गोपाल का निकालेंगे। गोपाल का कैसे निकालेंगे? यहाँ पर जो है दो सौ पैंसठ है, दो, गोपाल का कितना है? दो सौ अंठावन है, ये दो सौ अंठावन करिए और इसको भी चार से भाग दे देंगे, चार से भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा छः, चार छिक्का चौबीस, चौबीस और एक बचा अट्ठारह, चार चौक सोलह, ये सोलह हो जाएगा, अट्ठारह जो है दो बच गया, point five, sixty four point five percent हो जाएगा, ये भी फाइव हो जाएगा। इसी प्रकार से दो सौ पैंतालीस को निकालेंगे। दो सौ पैंतालीस को हम जो है केवल चार से भाग देंगे। जैसे यहाँ पर चार चार हुआ था क्योंकि सुन सुन कट गया था, चार बचा था, तो यहाँ पर चार एकम चार, चार छिक्का चौबीस, चार छिक्का चौबीस और चार एकम चार, और फिर बच गया दस हो गया, चार दूनी आठ, ये इकसठ दशमलव दो परसेंट बच जाएगा। फिर उसके बाद दो सौ पैंसठ का निकालिए, दो सौ पैंसठ भागित आपको जो है चार करना है, तो हो जाएगा चार छिक्का चौबीस, चार छिक्का चौबीस हो गया, चौबीस में दो पच्चीस हो गया, चार छिक्का चौबीस, फिर एक बच गया, चार दूनी आठ, छियासठ दशमलव दो। इसका मतलब है किसको ज़्यादा ज़्यादा परसेंट मिला हुआ है? राम को सबसे ज़्यादा मार्क्स मिला हुआ है। सेकंड पोजीशन में आपका जो है पैंसठ है, छियासठ है, ये इसको मिला हुआ है, रीता को मिला हुआ है सेकंड पोजीशन में। आप मार्क्स देखकर ही समझ आ जाएंगे। दो सौ अस्सी पहला नंबर में है और उसके बाद में दो सौ पैंसठ दूसरे नंबर में है, उसके बाद में दो सौ साठ तीसरे नंबर में है, ये फिर चार चौथे नंबर में है, ये पाँचवें नंबर में। ये रैंकिंग हो जाएगा पहले नंबर में। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दूसरे नंबर में छियासठ दशमलव दो आ गया, ये दो सौ साठ को भाग दिए थे पैंसठ आ गया, फिर इसके बाद में दो सौ चौंसठ आया, फिर इकसठ दशमलव दो परसेंट आया। इस तरह से आपका प्रश्न जो है पूछा जाता है, आपको इसी तरह से बनाना है। Thank you.